हाय फ्रेंड्स, मैं श्री अपने channel Shri D foods में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ मीठी दलिया की रेसिपी। और अगर आप लोगों को मेरी ये मीठी दलिया की रेसिपी पसंद आती है ना, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, subscribe और share ज़रूर करें। और हाँ, बेल आइकन बटन ज़रूर दबाया करें, उससे मेरी आने वाली सारे वीडियोस आप लोगों को नोटिफिकेशन के रूप में प्राप्त हो जाएंगी। तो चलिए आज हम चलते हैं बनाने मीठी दलिया।
Dalia बनाने के लिए हमने ये रख दिया है कढ़ाई गैस पे। इसमें हम डाल रहे हैं देसी घी। देसी घी से दलिए का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। आप देसी घी के अलावा और कोई ऑयल यूज़ ना करें, ये मेरा रिक्वेस्ट है। ये देखिए हल्का सा ये गर्म हो गया है। अब मैं एक कटोरी के लगभग इसमें दलिया ऐड कर रही हूँ। सिर्फ एक कटोरी यानी छोटी कटोरी जो होती है उससे मैं इसमें दलिया ऐड कर दे रही हूँ और इसको मैं भूनना स्टार्ट कर रही हूँ। इसको मैं तब तक भूनूंगी जब तक दलिया का कलर चेंज न हो जाए और चेंज होके हल्का हल्का वाइट न लगने लगे। ये देखिए सारे दलिया जो हैं हल्के हल्के फूल गए हैं, हल्के हल्के वाइट दिखने लगे हैं। हमको बिल्कुल ऐसा ही चाहिए। अब इसमें हम पानी ऐड कर रहे हैं, लगभग एक गिलास के लगभग मैंने इसमें पानी ऐड किया है। ये देखिए, और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करके हम इसको ढक के रख देंगे पकने के लिए। पाँच मिनट तक हम इसको पकाएंगे इस पानी से ही। सबसे पहले हम इसे पानी से ही पकाएंगे। ये देखिए पाँच मिनट बाद हमने इसे खोला। इसका जब हमने ढक्कन खोला तो दलिया हल्का सा गल गया है और ये जो पानी है ये गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं दूध। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं दूध। दूध लगभग हमारा डेढ़ गिलास के लगभग दूध है। इसको हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर दे रहे हैं। अब इसी टाइम हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं Dry fruits. Dry fruits आपके पास जो भी हो आप उसे ऐड कर सकते हैं। मैं किशमिश, बादाम और ये काजू, ये छोटी इलायची, गरी और ये चिरौंजी, इसको मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। ये इसी दूध के साथ अच्छे से पक जाएगा। आपके पास और भी Dry fruits अवेलेबल हों तो आप और भी डाल सकते हैं या फिर आप इसे टोटली स्किप भी कर सकते हैं। अब इसको हम अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देंगे, अच्छे से अपने पलटे से चलाते हुए चारों तरफ से इस तरह से घुमा के। और अब इसमें मैं अपना एक सीक्रेट ऐड करने जा रही हूँ जिससे इसका कलर बहुत ही ज़्यादा सुंदर हो जाएगा। ये देखिए, ये है हल्दी, यानी कि थोड़ा सा मैंने एक पिंच के लगभग इसमें हल्दी ऐड किया है। आप लोग अक्सर करके दलिया वगैरह जो होता है उसका कलर देखते होंगे, वो थोड़ा सा हल्का सा येलो येलो कलर का होता है, या फिर आप खूब गाढ़ा कर दीजिए। अगर आप गाढ़ा नहीं भी करते हैं तो भी इस हल्दी को डालने की वजह से इसका कलर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आता है। अब इसको हम अच्छे से चला के फिर से ढक के रख दे रहे हैं। लगभग छः मिनट बाद हम इसे खोलेंगे।
ये देखिए लगभग छः मिनट हो गया है, हमारा दूध भी अच्छे से गाढ़ा हो गया है, Dalia भी खूब अच्छे से पक गया है। ये देखिए हमने इसको पहले ही चेक भी कर लिया था Dalia को, ये Dalia पक चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इस टाइम इसमें ऐड करेंगे चीनी। आप इसमें चाहें तो गुड़ भी ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो मिश्री ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो ऐसे ही इसे खा सकते हैं, या फिर आप चाहें तो शुगर फ्री भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए ये मैंने चीनी इसमें ऐड किया है और बहुत ही थोड़ा सा मैंने इसमें चीनी ऐड किया है, लगभग एक टेबल की स्पून। मैंने ज़्यादा इसमें चीनी नहीं ऐड किया है। इतने में ही ये सफिशिएंट मीठा हो जाएगा, यानी जितना इसको मीठापन चाहिए, क्योंकि दूध भी हमारा गाढ़ा है और Dalia भी थोड़ा सा मीठेपन में होता है, दूध भी मीठा होता है। तो इन दोनों का जो मिश्रण है वो मिलके इस Dalia को उतना मीठा कर देगा जितना में हम आराम से खा सकें। तो ये देखिए हमने लगभग दो से तीन मिनट और पकाया, यानी कि जितने हमारी चीनी गल जाए उतना ही देर हमने इसको पकाया। ये देखिए पक के रेडी हो चुका है। ये देखिए अच्छे से गाढ़ा भी हो गया है, यानी कि मुश्किल से छः से सात मिनट में हमारा Dalia तैयार हो जाता है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। अक्सर करके हमें सुबह के नाश्ते में इसी का प्रयोग करना चाहिए। हमने सुना है कि <laughs> श्री नरेंद्र मोदी जी भी सुबह के नाश्ते में दलिए का प्रयोग करते हैं, तो आप लोग भी इसका प्रयोग करें। देखिए वो अभी भी इस एज में कितने ज़्यादा एक्टिव हैं, तो अगर हम लोग भी ऐसे हेल्दी हेल्दी चीज़ें खाया करेंगे तो हम लोग भी एक्टिव रहेंगे और हमारा आने वाला भविष्य भी एक्टिव रहेगा। यानी हम आने वाले अगर अपने बच्चों को सबको इसकी आदत डाला डाल देंगे तो क्या होगा, वो लोग भी इसको खाया करेंगे और इससे वो लोग भी हेल्दी होंगे और हम लोग भी हेल्दी होंगे, यानी कि हमारा वर्तमान भी हेल्दी होगा और आने वाला भविष्य भी। तो अब ये Dalia देखिए बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। और अगर आप लोगों को मेरी ये बनाई हुई Dalia की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, subscribe और share ज़रूर करें। और हाँ, मुस्कुराते रहें, अपना ख्याल रखें, जहाँ भी रहें हेल्दी खाएं, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपनी लाइफ को हमेशा हमेशा एवरी टाइम एंजॉय करें। Thank you so much. Enjoy your day.